अगर आप सच देखना चाहते हैं, तो न सहमती और ना ही असहमती में राय रखें। ध्यान सबसे बड़ी कुंजी है। स्री कृष्ने कहते हैं, जिन्दी की ठाहराव और गती के बीज का संतूलन है। मुर्ख व्यक्ति ही दूसरों पर हसते हैं, बुधिमान खुद पर हसते हैं। दुख इस बात का संकेत हैं, कि आप संघर्ष में हैं। स्री कृष्न कहते हैं, कल कभी नहीं आता, हमेशा आज ही रहता है। मनुष्य का हमेशा डर के जरिये ही सोसर किया जाता है। स्री कृष्न कहते हैं, जहां डर खत्म हो जाता है, वहां जीवन शुरू हो जाता है। एक आदमे जो 100% समज़दार है, तो वह मर चुका है। आप वही बन जाते हैं, जो आप अपने बारे में सोचते रहते हैं। स्री क्रिश्ण कहते हैं जिन्दगी कोई मुसीवत नहीं है बलकि यह तो खुबसुरत तौफा है चुने नहीं जीवन को स्विकारे क्योंकि यह अपनी समग्रता में है चिंता करने का मतलब है कि इश्वर की विवस्था पर शक करना वास्त्विक रहे और एक बड़ा चमतकार करने का पर्यास करे स्री क्रिश्ण कहते हैं खोजना है तो जिन्दगी खोजो मृत्यू तो वैसे ही एक दिन खोज लेगी भीर उनको ही पसंद करती है जो उनकी जैसे है किसी अनूठे को नहीं उत्सो मेरा धर्म है प्रेम शंदेश है और मौन मेरा सत्य है भै हमेशा भविश्य के लिए होता है भै कभी वर्तमान में नहीं होता स्री क्रिश्ण कहते हैं अनंदित जीवन और अस्तित्व ही अपना ध्यान रखेगा अगर आप तुलना करना छोड़ दें तो निस्चित ही जिन्दगी बहुत ही खुबसूरत होगी स्री क्रिश्ण कहते हैं वह इंसान जो अकेले रहकर भी खुश है असल में वही इंसान कहलाने योग्य है शच्ची प्रात्ना सिर्फ धन्यवाद देना है बस एक सधारण सा धन्यवाद प्राप्त है आपकी हसी ही आपको अमीर बनाती है और वह हसी अनन्द देने वाली होनी चाहिए जीवन एक चक्र वियू है जो निकल गया वो बादसा बनेगा और जो फस गया वो विखारी शाहसी होने का मतलब किसी अग्याद के साथ प्रेम संबंध बनाने के बराबर है स्री क्रिष्न कहते हैं जब प्यार और नफरत दोनों ही ना हो तो हर चीज अस्पस्ट हो जाती है वो लोग जो कुछ भी बनने के लिए तयार नहीं है प्रेम कर सकते हैं जब तक आदमी स्रीजन की कला नहीं जानता तब तक अस्तित्वे का अंश नहीं बनता स्री क्रिष्न कहते हैं लोग दुख से बचने के लिए सुख से बचते हैं और मृत्यू से बचने के लिए जिंदिगी से बचते हैं जब जब तक अजब प्रव दूख से बचते हैं